हेलो दोस्तों, राधे राधे। आशा करती हूँ आप लोग खुश होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि बट वृक्ष जहाँ पर सत्यवान लेटे हुए थे और सावित्री माता यमराज के पीछे पीछे भाग रही थीं, बट वृक्ष बरगद का पेड़, एक वह महान पेड़ जिस पेड़ के नीचे माँ सावित्री ने अपने पति को लिटा दिया और लिटाने के बाद में वो यमराज के पीछे पीछे जाने लगी। जब यमराज के पीछे पीछे जाने लगी तो यमराज ने उनसे पूछा कि पुत्री तुम क्यों मेरे पीछे पीछे आ रही हो? तो वो बोली, आप मेरे पति को लेकर जा रहे हो, इसलिए मैं आपके साथ मैं भी चलूँगी, क्योंकि जहाँ मेरा पति जाएगा वहाँ मैं भी चलूँगी। यमराज ने कहा, बेटी तू यहाँ से लौट जा। सावित्री माता नहीं मानी। जब नहीं मानी तो यमराज ने कहा, तुम मुझसे कोई वर मांग लो। उनने कहा, मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति का वर दीजिए। यमराज ने कहा, तथास्तु। सावित्री माता ने कहा, लेकिन आप मेरे पति को लेकर जा रहे हो तो यह कैसे संभव है? आप तो सांसारिक नियमों को जानते हो। यमराज जी ने कहा, हाँ पुत्री, आज तुम जीती और मैं हारा, लो मैं तुम्हारे पति को तुम्हें लौटाता हूँ। इस तरह से यमराज जी ने सावित्री जी के पति को वापस किया। सत्यवान की जीवित हो उठे। बहुत ही बड़ी घटना है, यदि कोई ध्यान से देखे तो वास्तव में बहुत बड़ी घटना है। सावित्री माता लौट करके आती हैं उसी वट वृक्ष के नीचे और देखती हैं कि मेरे पति की रक्षा करिए इस वट वृक्ष ने, मेरे पति के शरीर की रक्षा की है इस वट वृक्ष ने, और वो बहुत खुश होती हैं। और उस दिन से वो सावित्री माता उस वट वृक्ष की पूजा करती हैं, कहती हैं इसी की छांव में रहकर मेरे पति का शरीर सही सलामत मुझे वापस मिला और मेरे पति जीवित हो उठे। यदि मेरे पति का शरीर सही सलामत ना होता तो मैं वापस भी प्राण को पार लेती, तो मैं उन्हें कैसे जीवित देखती। उस दिन से वट सावित्री की पूजा आरंभ हो गई पूरे भारत में। हमारे सनातन धर्म में वट वृक्ष की को पूजित माना गया। उसी दिन से सर्वमांगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। सभी की मंगल कामना हेतु, सभी स्त्रियों के अखंड सौभाग्य हेतु यह व्रत सभी स्त्रियां बड़े ही बड़े ही धैर्य से, बड़े ही खुशी से और बड़े ही उल्लास से इस त्योहार को मनाती हैं।
कोई किसी किसी जगह पर किसी किसी प्रदेश में तीन दिन का मनाया जाता है और किसी किसी जगह एक दिन का मनाया जाता है। मेन इसमें यह है कि जब वट सावित्री की बरगद की पूजा हो जाए तब जल ग्रहण किया जाता है। अब इस दिन सुहाग कैसे लिया जाए? पूजा बरगद की की जाती है, बरगद के पेड़ की की जाती है, लेकिन सुहाग गौर गणेश से ली जाती है। सुहाग लेने का एक विशेष विधि होता है जो हर पूजा पाठ में सभी स्त्रियां लेती हैं और वो इस दिन भी उसी विधि से लेती हैं। बहुत ही सीधा सा तरीका है कि जो मैं बता रही हूँ उन लोगों के लिए जिन्हें नहीं जानकारी है, उन लोगों के लिए वो थोड़ा ध्यान दें। जब पूजा कर लेते हैं तो आखिरी में एक काम होता है सुहाग लेने का। सुहाग लेते हैं, उसका तरीका यह होता है कि सबसे पहले अपने सिर पर आंचल रखें, बाएं हाथ पर आंचल का एक पोर्शन आंचल अपने बाएं हाथ में रखें, उसके ऊपर अपना सिंधौरा रखें। सिंधौरा वो जिससे हम पूजा करते हैं, पूजा वाला सिंधौरा हाथ में लें। गौर जी को पांच बार दाहिने हाथ से, दाहिने हाथ की इस उंगली से पांच बार सिंदूर चढ़ाएं। उसके बाद में वो सिंदूरा को आंचल सहित अपने दाहिने हाथ में लें और बाएं हाथ से गौर के ऊपर जो आपने सिंदूर चढ़ाया उस सिंदूर को उठाकर अपने मांग में भरें, तीन बार या पांच बार। इसे सुहाग लेना कहते हैं। गौर से सुहाग लिया जाता है। यह कार्य बहुत ही जरूरी है। यह भी एक विधि है जिसे करना चाहिए। होता यह है, जानते सभी लोग हैं, लेकिन कई बार लोग भूल जाते हैं, इसीलिए हर विधि को याद रखना भी बड़ा कठिन होता है। साल में एक बार आता है तो छोटी-छोटी विधि विधान लोग भूल जाता है। तो इन सब चीज़ों को देखने से, यूट्यूब पे देखने से विधि विधान याद आने लगते हैं। वही मैं एक विधान बता रही हूँ कि सुहाग जरूर लें और सुहाग गौर से ली जाती है। और जब आप फेरे लें तो मंत्र पढ़ें, जो भी आपको मंत्र सरल लगे। मेन सौभाग्य से संबंधित मंत्र पढ़े जाते हैं। कुछ समझ में ना आए तो आप एक ही चीज पढ़ें, रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दशो जहि, देहि सौभाग्य आरोग्यम देहि में परम सुखम, रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दशो जहि। इस मंत्र को पढ़ करके, इस मंत्र को बोल करके बारह फेरे ले लें। मेरा यह वीडियो कैसा लगा, लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।